हाजी तो हाजीर है एक बार फिर आप से भी नौजवान और जवान मल्टी टालेंट है युवा सकती के सामने आप जैसा कि आप जानते हैं इस चैप्टर यह फिजिकल केमिस्ट्री का चैप्टर है तो चली शुरू करते हैं दिन बाते तो होती रहती है तो देखें एक टूमिक स्ट्रेक्शर अट्वमिक यानि हिंदी में क्या वलता है हिंदी वाले हिंदुस्तान है तो प्रमानुशन रचिना है यह प्रमानुशन रचिना तो चली सर इसका शुरूबात करने से पहले हम लोगी जानना चाहते हैं कि वाट इस हिस्टोरिकल बैक्ग्राउंड अफ इस चैप्टर्स तो इस्वी सन अब 2020 खतम हो गया सब 21 में आगे तो इससे इस्वी सन से पहले यानि बैदिक पिरियेड बैदिक पिरियेड यह लगभग 1650 से इतने 20 को हम लोग वैदिक पिरियेड करते हैं तो इसी किसी पिरियेड में लगभग चाहसर के बीची के आसपास हमारे ग्रीट हिंदू फिलासफर हुए थे कनाच कनाच सुट्र में उन्होंने चर्चा किया है कि होड़ी अल्टिमेट यूणिट ऑप पार्टियर वड़ी इस प्रदार्थ का सबसे शुर्षितम कन कौन सा है ठीक है और उन्होंने कहा था कि कि में प्रदार्थ समय का सबसे छोटा कंद बन्री उन्होंने सब्सट परन का मत्तलि होड़ी उसक्रिछ यह हमारे हम्हांनजी क्या है ईल्टिमेट उन्हों है उनिसह पौवर्फुल कोम हमारे विन्हों जी तूहम! परम सब्द का उन्होंने योज किया था यह अलग बात है कि आप जब गूगल करेंगे कुछ करेंगे तो यह आपको देखने के लिए यहां से आपको दिखलाई देता है लेकिन है सर्फ यह ग्रीक वाले फिलोसफर से पहले हमारे कनाद रिशिजर वैदिक पिरियन में कलपना किया था वालकि आप देखिये मिलेगा आपको सर्फ हमको पहने का मौका तो नहीं मिला लेका नाथ सुत्र एक बुक में आप चर्चा होगा कि वहारे किसी भी प्रदात का सबसे जोड़ा करन परमान हुए और उन्हें परम सब्सक्रीट वर्ड सिलाए था जैसे के भी हम बताये था चादी डेल लगभग पांसो बीसी यानि इस हमको लगता है कि हमारे गनाद शिक के बाद को सपूर्ट किया क्या कि हगार कनाद भीया जो कहें ते वस सही कहें यह ऐसा है उन्हों नहीं कहता हम का रहें सही कहते और उन्हें क्या क्या चल्याओन को अंगरीजी में ग्रिक वर्ड एक पहाशितılan मौन प्सक्रा कि आटम ब जिसक वर्ड एटमोस से, एटमोस का मतलब है इंडिविजवल, अनब्रेकेबल, यानि उन्हों जो हमारे बैदिक कनाद रिसी ने कहा था परमानू, उसको निहों ने केबल ही कहा कि किसी भी मैटल इस कमपोजर आप पार्टिकेल, इंडिविजवल पार्टिकेल, इंडिविज फिलासफर थे, यानि फिलासफर मतलब जानते ही है, जो कुछ वो कहते हैं, उनके अपनी आइडिया होता है, that idea is not based on the experimental evidence, that's why they are called philosopher, चलिए इतने के बाद, इन सब के बाद, जब इस मिशन सुरूफ हुआ, तो दिखे सर्थ, आप सबसे पहला फिजिक्स का होता है, तो पहली बार लोगों ने महसूस किया, कि यहां कुछ न कुछ हो रहा है, यानि सॉलिड से पर हम किसको रभ करते हैं, तो सॉलिड से electricity जेनरेट होता है, तो सॉलिड जेनरेट्स इलेक्टिसिटी, इलेक्टिसिटी, और फैराडे लाओ अफ इलेक्रोलाइसिस होता है, लिक्विड से इलेक्टिसिटी जेनरेट होता है, ठीक है, और उस्ती समय 17, 1879 में बिलियम क्रुक्स ने डिस्चार्च रिव एक्सपेरिमिल किया, और उन्होंने प्रूफ किया, कि नहीं भी या, गैस से भी इलेक्टिसिटी जेनरेट हो सकता है, चुकि जब सॉलि किया कि हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ऐसा कंडिसन हम लोग लगाएंगे, तो गैस से भी इलेक्टिसिटी जेनरेट होगा, ठीक है, तो सॉलिट से इलेक्टिसिटी जेनरेट होना है, चाहिए लिक्टिसिटी जेनरेट होना है, गैस से इलेक्टिसिटी जेनरेट होना है, यह कही बाद modern atomic theory मतलब यह हमारे डेमुत की देटर लिलसी के बाद 1806 में जॉन डाल्टन्स ने एक atomic theory दिया जो आप पढ़े थे उहने में बस वही कहा था जो उपर से हम लोग पढ़ते आ रहे थे या फिलासफर लोगों नो जो बताया था बस उसी को उन्होंने महिमा मंदन किया था लेकिन यह अलग बात है कि यह पहला साइंटिस्ट थे वह लोग फिलासफर थे यह साइंटिस्ट थे वह जो कुछ भी कहा उन्हें एक्सपेरिमेंटल एविटिस के आधार पर कहा और क्या कहा था और नाइंथ क्लास के किताब में आप देखे में कि मैंटर इस कंपोजड अ जुआ है और कहा है और वह जो कहा है और नहीं कि आ पर शुक दिखे में एक व्यास आप्स्ट करेंगल ऐग दुआचिक लूड यह ज़िए में डिखे में अ स्टम्खाटाय के अपिर अटन यह ज़िए ने पांटन पर दूर्ड हैं और पिर उन्हर जोड नोरु अनाटन मे कैसे atom combine करके substance या matter बनाता है तो यह कुछ उन्होंने दिया लेकिन इसका main बात यहां क्या था कि john dalton ने भी क्या कहा था कि atom unbreakable है individual यहां के बाद john dalton के बाद देखें लोगों ने सोचा क्या सोचा हुए है कि glass rub के बाद electricity generated होता है यानि solid से electricity generated फाइराडे लॉग electrolysis से भी पता चलता कि liquid से electricity generated होता है तो बिलियम संग क्रूप ने यह प्रूफ किया कि gas से भी electricity generated हो सकता है दिल आफ्टर यह बिलियम संग बिलियम क्रूप के experiment का extension है cathode ray experiment तो यह modification है उन्हें के experiment को आगे बराए था है आदिस्कॉबर इलेक्ट्रों तो cathode ray experiment पता है उसे इलेक्ट्रों का डिस्कॉबरी अनोर्ड रेज experiment radio activity का discovery cosmic rays experiment bombardment alpha particle on beryllium and metal explosion all these experiment firstly concluded firstly क्या all these experiments के द्वारा अलग-अलग experiment के द्वारा अलग-अलग particles का discovery हुआ और सब यह all these experiment prove that नहीं विया atom ultimate नहीं है और सभी particle होता है इसके अंदर क्या होता है तो वही हम लोग को परना है क्या परना है कि कैसे cathode ray experiment से इलेक्ट्रों का discovery हुआ इनोर्ड रेसे proton का discovery हुआ बंबार्डिमेंट वाले से यह जो बंबार्डिमेंट अब आलफा पार्टिकल और बेरियनियम या फिर निलिथियम एक्स्परिमेंट का नहीं है इसे तो इसमें पोजित्रों है नीट्रीन हो है पोजेटिब मेसा और निगेटिव मेसा और वह सारे पार्टिकल का क्या करना है प्राहइब करना है तो चलिए यह सब इंट्रडक्टरी क्लास के बाद हम लोग अब देखेंगे क्या थो टे है तो मेरे हुन हारो अईसा है कि लेकी यह ब्लास टीब है एक लास्टिव है जलास्टिव है सब मिल्यूरकार के था certificate विलेम करोक्स छप्म्शल्य थांसभर देखें क्या है यह ग्लास का टीब है जिसको आप discharge भी कर सकते हैं चुक्चें ग्लास पर कौन सा चार्ज होता हैं ई हां जीं हां discharge कोई charge निज्यार्ज अन्ग देखें है यह उस्थ निजगेत ख Fach当 tra और यह पोजेटीब टर्मिनल से जोड़ दिये तो यह इस पर क्या है पोजेटीब टर्मिनल है इसको आप एनोट कहते हैं का थोड़ एनोट का क्या मतलब इस इस पर क्या है आप निगेटीब से जोड़ दिये मतलब इस पर इलेक्ट्रोन ज्यादा है यह पोजेटीब यह नीगिटिव है तो देखे सरी यहां क्या वहा इसके अंदर यह देखे गैस लेना है ठीक है यहांनि गैस लेना हैं और हॉफ Ой ठीक है यह द वैलक्टर्ड के परचली यह गस है गैस का प्रेसर हम देखेंज करेंगे, और हाई बोलटए तो लिए तर आ में आपको क्या करना है याद रखना है लोग प्रेशर और हाई वोल्टेज उन्हों ने maintained किया था high voltage यह fix देखिए 10,000 volt यह उन्होंने दिया था तो low pressure का जो case है इसको आप देखिए थोड़ा सब समझ सकते है case one कहता है जब आप one atm ठीक है कि जानबे करते है कितना है यह इतनके सबस्क्राइब अर्बल्टेज वही optimize पर इस पर מצ्ट्र पर कुछ नहीं हुआए bullish दे रहा है कुछ तो रहा है कुछ नहीं हुआ कुछ दिखाइ दे रहा था कुछ को रहा है कोई हल चल नहीं है यह बुनका बुनका कुछ नहीं है सरी हम तो दिखा रहें यानि नो करेंट फ्लो कोई करेंट फ्लो नहीं किया कोई कलर नहीं है किस टू सर के स्टू कहता है यह दी प्रेशर अट प्रेशर प्रेशर डैट अट लोग प्रेशर चलिए लोग प्रेशर यह लोग प्रेशर हम मेंटेन कर रहे हैं 10 पाइब माइनस टू एत्यम इंसले यह कर अफ्ण के असपास जड़ किया गया तो देखा गया कि करेंट यहां से फ्लो और इसमें एक और चीज होगा की यह ग्लो करने लगा ग्लो करने लगा और वो ग्लो जो था बैटीज जनरली डिपेंट्स डैटीज जनरली क्या है यह डिपेंट्स और नीचर ऑफ गास टेके नियोन लाइट यह दिल लेते हैं तो रैडिस ओरेंज कलर इसमें डेजर आ रहा था इस केस में देखे करेंट कि स्टार्ट्स फ्लोईंग और क्या है सर इसमें ग्लो ग्लो कलर ग्लो बितमिन बितमिन electrodes electrodes के बीच में color glow कर रहा था जो generally reddish reddish arrow ends था वो neon के करण्थ neon light के करण्थ सरीए ऐसा था तो यह actually यह क्या था color यानि light था थीक है तो यह दो case में हुआ कहा कि यह सब देख के कहा आई यह सदानम रात है one atmospheric पर कुछ होई नहीं रहा था था थोड़ा pressure low कर दिया इतने ही चमक रहा है इसके वीच में वाह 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 तो चलिए इतना बात समझ गे तीसरा केश जब उन्होंने क्या किया इसको तो मिटाएंगे सर्सरा आप लिख ली जगा तो मिटा देते हैं ठीक है तो case 3 में case 3 क्या है जब प्रेशर को काफी लो कर दिया यानि आट केश 3 कीजे आट वेरी लो प्रेशर वो प्रेशर क्या था वो प्रेशर था याट इस तेंपर पार माइनस इतना एम्म इतना अटमस्वेरिक प्रेशर एटियम बाट इस 0.01 mm of Hg के आसपास यह किया गया तो देखा गया कि करेंट कंटिनुएसली फ्लोई और यह जो ग्लो होडा था वो ग्लो यह जो है यह ग्लो जो था वो डिसापीर हो गया के उनकल और यह जो पर यह कंटिनुव हो रहा था लेकिन कलर ग्लो जो था वो डिसापीर्ड हो गया डिसापीर्ड होगे और यह ज़रए पर यह कात होड यह किजे किए तो आप यहां देखा गया और इसके दिवाल को यह जिंक सलफाइट जेरेने से लेयर कर दिया गया जेरेने इसका कोटिंग कर दिया गया कोटिंग करने के बाद देखा लेकिन हेथा पर के फॉश darg लेकिल से कुछ दराग कर रहा था यहां औरह इस और पर यहां वेंगी यहां यह यहां यह कुछ नहीं था है यहां कुछ नहीं निहां कोई नहीं नहीं अब दखने हैं रहा था यह इस केस में क्या हुआ है कोई क्लर्न नेरे कि कि यहां यहां कुछ नहीं आ रहा है लेकिन इस जगह यह जो जिंक कर लेड़ किया हो है जिसको येpa यहां वह उजट ऻान 되는 अन्हे भी यह पटेस्व ही थिट्वग लोगुशण ग्लोग यह सकता। घुको यहां तो आफनी का थी कर में चोनल दो है यहतेज्ट dopo छुड़ा थी, था तो यहां आलो प्रह्कतो प्रहुत कर देजए़ high voltage when maintained in discharge tube then invisible rays emerge from the surface of the cathode and which passes through the pores of anode and strike to the wall of glass tube produce glow that glow produce phosphorescence का सकते हैं glow on the wall of glass tube or what is the color of this glow that is greenish glow ठीके और इस invisible rays को क्या कहा गया cathode rays कहा गया तो चलिए यह आप समझ गया कि क्या हुआ सो अब जरा देखिए इसको मिटाएंगे हम अब सवाल यह उठता है सर कि यह कहां से बना और कैसे बना ठीक है इसको थोरा सा आप समझ लेजिए यह ओरीजिन कैसे हुआ होगा ठीक है यह और इजिनेसन कैसे हुआ होँ से यहाँ से यह ग्लास किप से यह से इलेक्ट्रोन आया होगा यहाँ से अब सब्सक्राइब मेड़ेंग कि अटम से यह मिट्रो थो अधेशन से इसमें इलेक्ट्रोन से-दिए सोग्ले से यहां से निकलता हो तो यदि यहां देखें सब्सक्राइब है इसे तकड़ाएगा इदर इदर नहीं नहीं यह Hm होगा मतलब atom कहीं यहां होगा कहीं यहां होगा कहीं यहां होगा तो जब यह यहां से मूफ करेगा तो इसका kinetic energy भी तो बढ़ जागा kinetic energy get increases increase कर जाएगा और हाई kinetic energy वारे electron is gaseous atom से तकड़ आएगा और यहां से electron क्या करेगा निकाल देगा तो यह क्या करेगा यहां से तो एक चीज आप याद रखे कि आप से कुई पूछा जाए कि कैथोड रेच में जो इलेक्ट्रोन निकला नेगेटिवली चाइज पार्टिकल निकला उसका उरिजनेशन क्या है तो ऑन दमेट और इस कहां से निकला तो वह गैसियस गैसियस आटम के डिसिंटिग्रेशन से भी निकलता है ठीक है जनरली लोग क्या करता है कि मेटल प्लेट से निकला लेकिन गैस के आटम के डिसिंटिग्रेशन यानि दो सोर्स है यहां एक मेटल प्लेट का आटम भी सोर्स है और दुसरा गैसियस आटम जो यहां लिए है वो ये आप जाने तो आप ये जाने गए देन इसको क्या किया गए इसको चले मिटा रहे हैं अब इसका जन्रल प्रोपर्टीज जो है प्रोपर्टीज प्रोपर्टीज और कैथोर रेज का प्रोपर्टीज आप जानते हैं कि यदि इसके ट्रेवल इन स्टेट लाइन पाथ यह इसके रास्ते में यदि आप कोई इसके रास्ते में कोई एक वील रखें उसको वो रोटेट कर देता है रोटेट से पता चलता है कि इसमें पाथ किल है जिससे यह बना हुआ है यह इस ब्लाकन फोटोग्राफिक प्लेट को यह क्या कर देगा फोटोग्राफिक प्लेट को यह काला कर देता है ठीक है इट जैनेरेट इस एक्स रेच वरेन इट इस्ट्राइक और सरफेस आफ सरफेस अब हैभी मिटल है बिंटल के सरफेस पर ज है यह जनरेट टकड़ा इए तो एक्सरेज़ जेनेरीच फुदा अब एक्सरेज कैसे जनरेट हुँ से आप जानते हैं इसका नाइचिप कर सकता है यह यह होता है और डारेक्शन डिफ्लेक्शन इंडिकेट that it is it is beam of negatively charged particles it get it get deflected deflected in electric and magnetic field magnetic field और इस direction से क्या पता चलता है this is beam of negatively charged particles तो ये साब general properties है फिर आप इसका कहता है है कि its velocity इसका जो speed होता है speed the speed of this cathode is 110th of velocity of light its speed is about about 1 by 10th of velocity of light velocity speed या velocity velocity का इतना है तो ये एक simple बात है जो आप 90th में पढ़ें अब इसमें क्या कहता है कि cathode is what is cathode this is the beam of negative charge particle ये negative charge particle का बना हुआ है जिसको जिसको जेजे थांसन ने कहा जेजे थांसन ने कहा जेजे थांसन के आधार पर ये निगेटिःटिव चार्ज शार्ज पार्टिकल को उने और इसी निगेट्रोन को according to stone, stone ने इसका नाम क्या रख दिया electron, तो the term electron coined by scientist stone, while जो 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 थामसन उन्होंने इस निगेटी चार्ज पार्टिकल को निगेट्रोन का था, तो घर चली, अब इस निगेटी चार्ज पार्टिकल इलक्रोन का, आप पढ़े हुगे EYM ratio, charge and mass, charge और mass का ratio determined by JJ Thompson, again the charge, charge of electron determined by Milliken by oil draft experiment, तो सवाल यह हुगता है कि यदि EYM, यानि charge और mass का ratio already JJ Thompson बता चुके थे, तो यानि charge EYM का ratio बता चुके थे, तो फिर E अलग से Milliken को बाद में बतानी की क्या जुवत प्रा, ठीक है, तो बड़ी सिंपल सा बात है सिर, आप जानते ह हैं, चलिए हम next video में, चोके video लंबा हो जागा, next video में हम लोग ये बताएंगे, इसी का extension part हम लोग करेंगे, कि, what is the EYM ratio of electrons, and then Milliken will drop, and then so on, बढ़ेंगे, तो आज की मुलाकात को इतना ही रखते हैं सर, next lecture में हम लोग में लक्चर नमर 2 में मिलते हैं, और जहां हम लोग your mind EYM ratio of electron, so thank you very much, Jaihin, Jaiwan, meet again.